तो जी अब आ जाते हैं उस सवाल की जानिब जो सबसे ज़्यादा आया है मेरे पास और वो काफ़ी लोगों की तरफ से आया है, और वो सवाल ये है कि जी अगर हमारी परसेंटेज कम है तो क्या हम germany में Admission Secure कर सकते हैं। और उसी के साथ एक मिलता जुलता सवाल ये भी बहुत ज़्यादा दफ़ा आया है कि क्या germany में Admission Secure करना पॉसिबल है विदाउट German Language। तो जो सेकंड पार्ट है ना, ये तो मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ अपनी प्रीवियस वीडियो में। उस वीडियो का लिंक भी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगा और वो यहाँ कहीं स्क्रीन पर भी आ रही होगी, तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं ये जानने के लिए कि क्या German Language के बगैर आपको germany में एडमिशन मिलना पॉसिबल है या नहीं। या हम सरसरी से डिस्कस कर लेते हैं कि जी germany में हाँ, German Language के बगैर Admission Secure करना पॉसिबल है, और सिर्फ एडमिशन ही नहीं, आप स्कॉलरशिप भी ले सकते हो। मतलब मेरी मिसाल है, मुझे German Language नहीं आती थी और मेरा जो कोर्स था वो इंग्लिश में था, और मुझे सिर्फ ना उस कोर्स में एडमिशन मिला बल्कि मुझे on top of that scholarship भी मिली। तो German Language के बगैर आप एडमिशन ऑफ कोर्स सिक्योर कर सकते हो, germany में आकर पढ़ भी सकते हो, इवन स्कॉलरशिप भी ले सकते हो। हाँ, अगर आपका कंपटीशन होगा, लेट से एक यूनिवर्सिटी में सीट्स लिमिटेड हैं, बीस हैं, ठीक है, और अगर बीस लोग वो आ जाते हैं जिनको German Language आती है, तो मे बी पॉसिबल उनके चांसेस, उनकी पॉसिबिलिटी ज़्यादा हो कि उनको ज़्यादा प्रीफर किया जाए बनिस्बत उस बंदे के जिसको German Language नहीं आती। तो it is possible. और German Language कहाँ पर और ज़्यादा यूज़फुल होती है, हेल्पफुल होती है, नेसेसरी होती है, वो कहाँ होती है कि जी अगर आपका कोर्स German Language में है और इवन लेट से कि अगर आपकी परसेंटेज कम है, जो अभी ये आ, सवाल का पहला पार्ट था कि हमारी अगर परसेंटेज कम है तो हमारा एडमिशन हो सकता है या नहीं, तो जी ऑब्वियसली अगर आपके जितने मार्क्स कम होंगे उतनी पॉसिबिलिटी या प्रोबेबिलिटी वो कम होती रहेगी और आपका Admission Secure करना मुश्किल होता रहेगा। Now mind here कि मैं मुश्किल कह रहा हूँ, मैं इम्पॉसिबल नहीं कह रहा। बड़े सारे लोग होते हैं जो कम परसेंटेजेस के बावजूद भी Admission Secure करते हैं। वो किस तरह सिक्योर करते हैं? यार आपने अपनी शॉर्ट कमिंग्स को किसी ना किसी तरह तो कवर करना है। लेट से अगर आपकी परसेंटेज कम है तो आप उस शॉर्ट कमिंग को या आप उस पॉसिबिलिटी को बढ़ा सकते हो, उस शॉर्ट कमिंग को कम कर सकते हो, छुपा सकते हो या उसको कवर कर सकते हो। वो किस तरह है? लेट से कि अगर आप इंग्लिश लैंग्वेज कोर्स में एडमिशन लेने जा रहे हो तो वहाँ पर ऑलरेडी एप्लीकेशंस बहुत ज़्यादा होती हैं और वहाँ पर ज़्यादा ज़्यादा परसेंटेजेस वालों की भी एप्लीकेशन ज़्यादा होती हैं, ठीक है। तो अगर आपकी लेट से फिफ्टी टू सिक्सटी कुछ इस तरह की परसेंटेज है और आपने भी वही एप्लीकेशन डाली हुई है इंग्लिश लैंग्वेज कोर्स में, और इसी तरह किसी दूसरे एप्लीकेंट की भी एप्लीकेशन आई हुई है जिसकी लेट से सेवेंटी टू एटी परसेंट जो है उसकी परसेंटेज है, तो ऑब्वियसली उसको प्रेफर किया जाएगा आप पर। तो अब आप यहाँ क्या कर सकते हो, आप ये कर सकते हो कि आप German Language सीख लो। तो German Language जब आप सीख लोगे तो आपके पास अपॉर्चुनिटी ब्रॉड हो जाएगी, आपके पास एप्लीकेशंस डालने के लिए आपके पास यूनिवर्सिटी ज़्यादा हो जाएंगी, कोर्सेज ज़्यादा हो जाएंगे, क्योंकि अब आप उन कोर्सेज में भी अप्लाई कर सकते हो जो कोर्सेज German Language डिमांड करते होंगे और जो कोर्सेज सिर्फ German Language में पढ़ाए जाते होंगे। क्योंकि German Language में मतलब लोग इतने ज़्यादा विलिंग नहीं होते German Language कोर्सेज़ के अंदर एडमिशन लेने के लिए जितने ज़्यादा लोग इंग्लिश लैंग्वेज कोर्सेज़ में एडमिशन लेने के लिए विलिंग होते हैं। तो वहाँ पर एप्लीकेशंस इतनी ज़्यादा नहीं होती as compare to those courses, those programs, those universities जहाँ पर कोर्सेज प्रोग्राम जो हैं वो इंग्लिश में पढ़ाए जाते हों। तो तो।